आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel gm study में। इस वीडियो में जितने भी एमसीक्यू क्वेश्चन करवाने वाले वो सारे इस वीडियो में कवर हो जाएंगे History के, यानी टोटल 15 जो चैप्टर है वो सारा इस वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा। आप सोच रहे होंगे कि सर 3 से 4 या फिर 5 चैप्टर लगभग बचा हुआ है, एक ही वीडियो में कैसे? भाई हम मेहनत कर रहे थे, फिर आपको चिंता करने की ज़रूरत क्यों है? क्योंकि कई स्टूडेंट का कमेंट था कि सर एमसीक्यू क्वेश्चन वाला वीडियो जल्दी से लाकर ख़त्म कीजिए, इसके बाद सब्जेक्टिव में भी हमको ध्यान देना है। तो सब्जेक्टिव वाला आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। सबसे पहले मैं आपको वीडियो के माध्यम से ये बताऊंगा कि कैसे आप लोग सब्जेक्टिव में जिन्हें ज़्यादा डर लग रहा है कि कैसे लिखना है, वो सारे टिप्स मैं आपको बताऊंगा, कैसे ट्रिक यूज़ करना है वो सारा चीज़ बताऊंगा। और जो गलती कर रहे हैं सब्जेक्टिव में, जो स्टूडेंट गलतियां कर रहे हैं, वो सारी चीज़ मैं आपको इसी चैनल के माध्यम से बताऊंगा। और दूसरी बात, question bank में जितने भी पूछे गए सब्जेक्टिव के लॉन्ग क्वेश्चन जो होते हैं वो सारे क्वेश्चन इसी चैनल के माध्यम से करवाऊंगा। बस वीडियो को कंप्लीट देखना और चैनल से जुड़ जाना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर शुरू करते हैं बिना देर किए हुए, क्योंकि ये लंबा सफ़र है इस वीडियो का, क्योंकि पूरा 15 चैप्टर कंप्लीट करना है। आप सोच रहे होंगे यहाँ पर पहला चैप्टर से 15 कर रहा हूँ, नहीं, इससे पहले मैंने कई चैप्टर कंप्लीट कर दिए हैं, वो एक सीरीज चल रहा है। आप अगर सीरीज नहीं देखे हो तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, आप वहां पर जाकर सारे सीरीज को देखिए। इसी सीरीज से आपका एमसीक्यू क्वेश्चन आने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या आपका, ध्यान से देखिएगा, अठारह सौ सत्तावन एक पुनरावलोकन वाले टॉपिक से हम लोग क्वेश्चन करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या आपका, सागर में 1 जुलाई अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का आरंभ किसने किया? और जितने भी क्वेश्चन है बता रहे हैं ना, ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। आपको ये क्वेश्चन बता रहे हैं बहुत ज़्यादा बुक्स में अवेलेबल नहीं मिलेंगे। तो यहाँ पर बताइए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पहला का जो उत्तर है, सारे ऑप्शन मैं पढ़ के पहले बता देता हूँ। शेख रमजान होगा या बख्त वली होगा या मर्दन सिंह होगा या फिर बौधन दौआ। तो क्वेश्चन नंबर पहला का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए यानी शेख रमजान होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या आपका, सागर में अंग्रेज पुरुष महिलाओं एवं बच्चों को, जो अंग्रेज था वो पुरुष महिलाओं और बच्चों को कितने दिनों के लिए किले में शरण लेकर रहना पड़ा था? तो क्वेश्चन नंबर दूसरा का जो उत्तर होगा यहाँ पर देखिए 50 दिन या फिर 111 दिन या फिर 222 दिन या फिर 150 दिन। तो क्वेश्चन नंबर दूसरा का जो उत्तर होगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी यानी 222 दिन। आगे देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तीसरा क्या आपका, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान सागर एवं आसपास के क्षेत्र में किसने अंग्रेजों को परेशान किया था? ऑप्शन नंबर ए बख्तवली या फिर ऑप्शन नंबर बी मर्दन सिंह या फिर ऑप्शन नंबर सी बौधन दवा या फिर इनमें से सभी ने। तो क्वेश्चन नंबर तीसरा का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी यानी ये सभी ने परेशान किया था। आगे देखिए फोर्थ नंबर, 3 फरवरी अठारह सौ को सागर में विद्रोह का दमन किसने किया? हैवलाक ने या फिर ह्यूरोज में या फिर आउट्रम में या फिर टेलर ने? तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी ह्यूरोज में। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर फाइव क्या आपका, ह्यूरोज ने किस नगर के सामरिक महत्व को अत्यधिक माना है एवं उसे जबलपुर से भी अधिक महत्वपूर्ण बताया है? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी सागर। ठीक है, चलिए आगे यहाँ पर बढ़ते हैं question number six. Question number six क्या आपका, जोखन बाग हत्याकांड आठ जून को कहाँ पर हुआ था? झांसी में, कानपुर में, सागर में या फिर लखनऊ में? तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए झांसी में। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या आपका, बीबी घर कत्लेआम सत्रह जुलाई को कहाँ पर हुआ? झांसी में, कानपुर में, सागर में या फिर लखनऊ में? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी कानपुर में हुआ था। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर एट क्या आपका, बुंदेलखंड को किस स्थान पर ह्यूरोज के दमन चक्र के समय विद्रोही नेता तात्या टोपे, रानी लक्ष्मीबाई, राव साहब बख्तवली, मर्दन सिंह एवं अली बहादुर द्वितीय आदि एकत्रित हुए थे? तो झांसी में या फिर सागर में, कालपी में या फिर ललितपुर में? तो क्वेश्चन नंबर एट का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कालपी में। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन क्या आपका, क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, तात्या टोपे ने अंग्रेजों को अत्यधिक छकाया, उसे किस स्थान पर 18 अप्रैल अठारह सौ उनसठ को फांसी दी गई? यानी देखा जाए आंसर यहाँ पर पूछा जा रहा है कि तात्या टोपे को कब फांसी दी गई, ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो उत्तर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी शिवपुरी में। आगे यहाँ पर देखिए question number ten, question number ten क्या आपका, द ग्रेट रिवोल्ट नामक पुस्तक किसने लिखी है? पहला ऑप्शन आपका पट्टाभी सीतारामैया या फिर अशोक मेहता या फिर जेम्स आउट्रम या फिर रॉबर्ट्स। क्वेश्चन नंबर टेन का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी अशोक मेहता। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्रांति के दमन के बाद कौन क्रांतिकारी नेता नेपाल गए? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह यहाँ पर देखिए इसका ऑप्शन क्या आपका नाना साहब या फिर बेगम हजरत महल या फिर ये दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो उत्तर है वो आपका नाना साहब भी गए थे और बेगम हजरत महल दोनों, ठीक है, उनकी मृत्यु वहीं पर हो गई थी। तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह क्या आपका, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के प्रमुख नेता बहादुर शाह जफर को हडसन ने कहाँ से गिरफ्तार किया था? तो क्वेश्चन नंबर बारह का जो उत्तर है वो आपका यानी हुमायूं के मकबरे से। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, दक्षिण भारत में किस स्थान पर विद्रोह हुआ? तो क्वेश्चन नंबर तेरह का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी यानी इनमें से सभी जगह पर। ऑप्शन क्या है? कोल्हापुर और दूसरा आपका सतारा, तीसरा आपका पुनाव, यानी ये सभी जगह पर विद्रोह हुआ। आगे यहाँ पर देखिए चौदह नंबर, अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पूर्व अफवाहें फैल रही थी। कैसी अफवाहें फैल रही थी जरा देख लेते हैं ऑप्शन में। पहला अफवाह क्या था? कारतूसों में गाय एवं सुअर की चर्बी भरी हुई थी। जी हाँ, ये अफवाह एकदम फैल रही थी। घी, आटा व शक्कर में गाय व सुअर की हड्डियों का चूर्ण मिलाया जाता था।
ये भी सही है। गाँव में चपातिया एवं छावनी में कमल के फूल भेजे जा रहे हैं, ये भी सही, यानी उपरोक्त में से सभी अफवाहें एकदम हंड्रेड परसेंट सही है। इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी। पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या आपका, रानी लक्ष्मीबाई को और किस नाम से जाना जाता है? तो उन्हें छबीली के नाम से भी, मनु के भी नाम से और मणिकर्णिका के भी नाम से जाना जाता है, यानी इनमें से सभी के नामों से इसका उत्तर होगा। अगर यहाँ पर देखिए ऑप्शन का हेरफेर एग्जाम में हंड्रेड परसेंट होता है, मतलब अगर यहाँ पर यहाँ पर दूसरा ऑप्शन होता छबीले की जगह पर, मनु के जगह पर, और सिर्फ ऑप्शन में यही रहता, ठीक है, चार ऑप्शन में एक ये, और यहाँ पर लिखा रहता इनमें से कोई नहीं, तो यहाँ पर इस सिचुएशन में उत्तर आपको यही मारना है। देखिए हंड्रेड परसेंट आंसर यही होंगे, लेकिन ये इस नाम से भी बुलाया जाता था, इस नाम से बुलाया जाता। अगर ये दोनों ऑप्शन में है इन्वॉल्व, इसका मतलब आपको आंसर मारना है इनमें से सभी। अगर ये दोनों नहीं है तो आपको मारना है मणिकर्णिका। तो आगे भी ऐसे ऐसे क्वेश्चन आएंगे जो ऑप्शन के हिसाब से गलत भी आंसर है, लेकिन फिर भी आपको उनको सही मारना ही होगा। तो आगे यहाँ पर देखेंगे, तो वीडियो को कंप्लीट देखना है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह क्या आपका, निम्न में से किस महिला ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भूमिका निभाई? तो यहाँ पर देखिए तीनों महिलाओं ने भूमिका निभाई थी, ताईबाई और अजीनन या और शीला देवी, ये तीनों, ठीक है, यानी इनमें से सभी ने। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह, किस महिला ने सतारा, उज्जैन और ग्वालियर आदि में अठारह सौ अड़तीस से अठारह सौ तिरसठ ईस्वी तक अंग्रेजों के विरुद्ध में षड्यंत्र किया? तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन रानी लक्ष्मीबाई, दूसरा ऑप्शन महारानी बैजाबाई सिंधिया, तीसरा ऑप्शन बेगम हजरत महल, चौथा आपका अजीनन। तो बताइए इसमें से क्या उत्तर होगा? तो देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी महारानी बैजाबाई सिंधिया। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर अठारह, अठारह सौ सत्तावन के गदर को किसने क्रांति कहा है? Most important question, Karl Marx ने या फिर आर सी मजुमदार ने या फिर जवाहरलाल नेहरू ने या फिर टी आर होम्स ने। तो क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का जो उत्तर है वो आपका option number A right answer, यानी कार्ल मार्क्स ने कहा था। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस, और क्वेश्चन नंबर उन्नीस के आपका, वह कौन व्यक्ति था जो विदेश में रहकर भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर पानी नज़र रखे हुए था और न्यूयॉर्क डेली ट्रिब्यून में उसने इस क्रांति पर इक्कीस लेख लिखे थे? तो बताइए इसका उत्तर क्या होगा? कार्ल मार्क्स या लॉरेंस या फिर फ्रेडरिक एंगेल्स या फिर वी डी सावरकर। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का क्या उत्तर होगा? क्वेश्चन नंबर उन्नीस का उत्तर होगा option number A Karl Marx ने। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर बीस क्या आपका, वह कौन व्यक्ति था जिसने अठारह सौ बयालीस के बुंदेला विद्रोह के दमन में अंग्रेजों की मदद की थी, मगर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान उसने विद्रोहियों का साथ दिया और अंग्रेजों को अत्यधिक परेशान भी किया? तो क्वेश्चन नंबर बीस का उत्तर क्या होगा? तात्या टोपे, बख्तवली या नाना साहब या फिर फिरोज शाह? तो क्वेश्चन नंबर बीस का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी बख्तवली। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इक्कीस। और अगर वीडियो को अभी भी लाइक नहीं किए हो तो सोच लीजिए, आपको लाइक करने में मैं आपसे एक रुपया नहीं लेता हूँ, और चैनल को सब्सक्राइब तो बिल्कुल भी नहीं करते हो, इतने स्टूडेंट देखते हैं और इस चैनल के माध्यम से लाभ लेते हैं, फिर भी सोचिए एक टीचर को आप कुछ दे नहीं सकते हो, कम से कम चैनल को तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरे दिल से दुआ निकलेगी कि आपका एग्जाम हंड्रेड परसेंट कभी खराब ना हो। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, रानी लक्ष्मीबाई का जन्म किस स्थान पर हुआ था? तो आपको बताना है झांसी में, काशी में, कानपुर में, कल्पी में। बहुत सारे स्टूडेंट धड़ाक से मार देंगे झांसी और आंसर गलत करके आएंगे। इसका जो सही उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी काशी में, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बाईस। अच्छा, काशी के जगह पर अगर दूसरा आंसर रहे जैसे कि बनारस या बनारसी, तो आपको वही उत्तर मारना होगा, ठीक है, क्योंकि बनारसी में ही काशी है। आगे यहाँ पर देखिए 22 नंबर, अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया? तो क्वेश्चन नंबर 22 का जो उत्तर होगा देखिए लक्ष्मीबाई होगा या फिर बैजाबाई सिंधिया या फिर बेगम हजरत महल या फिर बेगम जिन्नत महल। तो क्वेश्चन नंबर 22 का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी यानी बेगम हजरत महल। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तेईस के आपका अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रमुख कारण क्या था? आखिर किस कारण से हुआ था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति? सती प्रथा की समाप्ति के कारण या फिर व्याप्तगत का सिद्धांत के कारण या फिर चर्बी वाले कारतूस के कारण या ईसाई धर्म का प्रचार? ऑब्वियसली यहाँ पर इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी चर्बी वाले कारतूस के लफड़े के कारण हुआ था। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट चौबीस नंबर, पटना में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया? पीर अली ने, अमर सिंह ने, वजीद अली ने या कुंवर सिंह ने? तो बीस का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए यानी पीर अली ने। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पच्चीस। क्वेश्चन नंबर पच्चीस के आपका अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आरंभ हुई कब हुई? इसकी शुरुआत कब हुई थी? दस मई, तेरह मई, अट्ठारह मई या छब्बीस मई? इसका शुरुआत हुआ था दस मई। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन छब्बीस नंबर के आपका व्यापगत के सिद्धांत का संबंध किससे है? लॉर्ड कर्जन से, डलहौजी से, लिटन से या मिंटो से? तो क्वेश्चन नंबर 26 का जो उत्तर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी यानी डलहौजी से है, ठीक है। इसमें क्या था, ये व्यापगत होता क्या था? इसमें था कि अगर मान के चलिए आप कोई भी जमीन है आपका, या अगर उस ज़मीन का कुछ भी अगर बाप दादाओं का कागज़ या कागज़ पत्र में नाम ना निकला तो समझिए वो अंग्रेज के हाथ में चला जाता था। ये था व्यपगत, ठीक है। आगे यहाँ पर बढ़िए सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर क्या था? बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रमुख नेता था कौन था, ये आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में कौन कौन ऑप्शन है? बाजीराव, लक्ष्मीबाई, दिलीप सिंह या कुंवर सिंह। तो क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का उत्तर होगा option number D Kunwar Singh. आगे देखिए यहाँ पर अट्ठाईस नंबर, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो क्वेश्चन नंबर 28 का क्या उत्तर होगा? तो क्वेश्चन नंबर 28 का जो उत्तर है वो आपका option number C Lord Canning. आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, ठीक है। वीडियो को कंप्लीट देखना है और बिंदास देखना है, हंड्रेड परसेंट फायदा होगा, ये नहीं कि आपका समय बर्बाद हो रहा है, चिंता नहीं करना है बिल्कुल भी, बस बिना टेंशन लिए आप क्वेश्चन को देखिए और पढ़िए, रिवीजन कीजिए। पहला क्वेश्चन क्या आपका, कलकत्ता में अंग्रेजों की किलेबंदी बस्ती का नाम था। देखिए ये किस चैप्टर से, देखिए थोड़ा सा देख लीजिए, औपनिवेशिक शहर नगरीकरण और नगर योजना तथा स्थापत्य, इससे रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन आ रहे हैं। तो बताइए यहाँ पर क्या नाम था कलकत्ता में अंग्रेजों की किलेबंद बस्ती का? तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, Fort Saint George, Fort Saint David, Fort William या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर पहला का जो उत्तर है वो है आपका फोर्ट विलियम यानी ऑप्शन नंबर सी। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दूसरा, भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित कब हुई?
तो 1910 ईस्वी में या फिर 1912 में या फिर 1909 में या फिर 1911 में। तो क्वेश्चन नंबर दूसरा का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी 1911 ईस्वी में। तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या आपका, विक्टोरिया टर्मिनल किस स्थापत्य शैली का उदाहरण है? नवगोथिक, इंडो सरायसोनिक या फिर नवशास्त्रिक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसमें से आंसर बहुत सारे इंडो सरायसेनिक मार्कर चले आते हैं, ये गलत है। सही जो इसका उत्तर है वो आपका नवगोथिक, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीसरा, सॉरी क्वेश्चन नंबर चौथा। क्वेश्चन नंबर चौथा क्या आपका, चौल इमारतें इसमें से किस नगर की प्रमुख विशेषता है? जो चौल इमारतें हैं, दिल्ली की या बम्बई की या मद्रास या कोलकाता? तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी यानी बम्बई, ठीक है। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट फाइव नंबर, पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार किया, कब किया? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी 1510 ईस्वी में किया था। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या आपका, स्वेज नहर व्यापार हेतु खोली गई, कब खोली गई? 1870 में, अठारह सौ उनहत्तर में, 1878 में या फिर 1860 में? तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, सात द्वीपों का नगर कहा जाता है, किसे कहा जाता है? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का यहाँ पर ऑप्शन देख लीजिए, बम्बई, शिमला, कोलकाता या बेंगलोर। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए बम्बई। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, अखिल भारतीय स्तर पर पहली जनगणना कब हुई? अगर ऑप्शन में यही उत्तर लिखा रहे 1871, 1872 और अठारह सौ इक्यानवे और अठारह सौ चौरानवे लिखा रहे तो आपको उत्तर क्या मारना है? यहाँ पर आपको उत्तर मारना है ऑप्शन नंबर बी यानी अठारह सौ बहत्तर ईस्वी, ठीक है। लेकिन अगर किसी एक में भी अगर अठारह सौ इक्यासी रहे तो सीधा आंसर यही मार देना है, ठीक है। बस मैं आपको यही बताऊंगा, यहाँ पर आंसर गलत नहीं है, ऑप्शन के हिसाब से ये सही है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, छोटे अस्थाई बाजार को क्या कहते हैं? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी गंज कहा जाता है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर टेन, नगर का प्रधान अधिकारी कहलाता था। तो नगर का जो प्रधान अधिकारी क्या कहलाता था? पुरपाल, नागरिक या फिर कोतवाल या फिर प्रधान। तो क्वेश्चन नंबर टेन का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए पुरपाल। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ग्यारह में भी थोड़ा सा प्रॉब्लम है। वास्को डिगामा किस वर्ष भारत आए, यानी किस वर्ष भारत पहुंचा, ये यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखिए यहाँ पर सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे है और सत्रह मार्च चौदह सौ अंठानवे है, सत्रह मई पंद्रह सौ अंठानवे है, सत्रह मार्च पंद्रह सौ अंठानवे है। तो भाई ये पंद्रह सौ अंठानवे तो होगा नहीं, चौदह सौ अंठानवे होगा। तो यहाँ पर चौदह सौ अंठानवे कौन वाला होगा? मई वाला होगा। तो यहाँ पर अगर ऑप्शन में यही रहे सत्रह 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 तो आपको उत्तर मारना है सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे। लेकिन अगर सत्रह के अलावे कहीं भी अगर बीस मई होता तो भाई बीस मई और चौदह सौ तो यही हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होता। समझ में आया ना? लेकिन अगर ऑप्शन में सत्रह ही रहे तो आपको क्या मारना है, सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे। यही एग्जाम में क्वेश्चन ऑप्शन के हिसाब से भी घुमा देगा और आप कंफ्यूज हो जाओगे कि मारे तो मारे क्या, हमने याद किया है बीस मई चौदह सौ अंठानवे। यही चीज़ आपको दिमाग लगाना है जो आपको कहीं भी यूट्यूब चैनल में नहीं बताएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह, कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? कलकत्ता में जो सर्वोच्च न्यायालय होता है, सर्वोच्च न्यायालय याद रखिएगा किसे कहते हैं, सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। और एक होता है उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय मतलब होता है हाई कोर्ट, दोनों में बहुत डिफरेंस है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा इसका जो उत्तर है, सही उत्तर, सर्वोच्च न्यायालय की जो स्थापना की गई थी वो है आपका सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन है ही नहीं सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी, तो फिर क्या मारेंगे? अगर इस सिचुएशन में ऑप्शन यही रहे, सत्रह सौ चौहत्तर नहीं रहे, तो इसको ही मारना है, क्योंकि सत्रह सौ तिहत्तर के एक अधिनियम के अनुसार, ठीक है, कानून था, उस कानून के अनुसार सत्रह सौ चौहत्तर में ये सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। तो समझ में आया ना? तो ये होता है मेन चीज़, एग्जामिनर देखना चाहता है कि अगर गलत है तो उससे रिलेटेड ऑप्शन कौन सही है, आंसर गलत भी है तो उससे रिलेटेड ऑप्शन कौन वाला सही है। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट तेरह नंबर, भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई थी? सभी को पता है, इसका जो उत्तर होगा वो आपका अट्ठारह सौ तिरपन ईस्वी में। आगे यहाँ पर देखिए कंफ्यूज होने वाला क्वेश्चन आ गया, बहुत सारे स्टूडेंट मत बोलिए, सीधा नाइन्टी नाइन परसेंट कंफ्यूज होंगे और गलत आंसर मार के आएंगे। क्या अगर इस वीडियो को देख लेने के बाद वो सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। क्या क्वेश्चन है, गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ? गेटवे ऑफ इंडिया एक अलग चीज होता है और इंडिया गेट एक अलग चीज होता है, दोनों अलग-अलग जगह पर स्थित है, याद रखिएगा। यहाँ पर इस प्रश्न को देख लेते हैं कि इसका उत्तर क्या होगा। तो देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी यानी उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी को इसका निर्माण हुआ था, ठीक है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं इंडिया गेट निर्माण कब हुआ। तो इंडिया गेट का निर्माण हुआ था उन्नीस सौ इकतीस में। अब बहुत सारे स्टूडेंट बोलेंगे सर उन्नीस सौ इक्कीस होगा इसका उत्तर, तो जी नहीं, इसकी नींव रखी गई थी उन्नीस सौ इक्कीस में, ठीक है। नींव होता क्या है, मतलब बुनियाद रखी गई थी और तैयार हो गया था यानी बनकर उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में, याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा इंडिया गेट जो सॉरी गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ पर स्थित है ये बताइए, बॉम्बे में, दिल्ली में या मद्रास में या कोलकाता में? तो क्वेश्चन नंबर सोलह का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए बॉम्बे में है। अच्छा ये इंडिया गेट कहाँ पर स्थित है, आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर जवाब दीजिएगा, ठीक है। सभी को पता है यार इंडिया गेट का कैसा आकृति होता है, कुछ ऐसे इस प्रकार से होता है ना, वही इंडिया गेट है। और गेटवे ऑफ इंडिया जो है वो इमारत के जैसा है, ऐसा ही है, लेकिन इधर भी इमारत है, इधर भी इमारत है, यहाँ पर मीनार है, इधर भी मीनार है। तो ये गेटवे ऑफ इंडिया और ये आपका इंडिया गेट। तो बताना आपको इंडिया गेट कहाँ पर है। सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या आपका, ब्रिटिश शासनकाल में भारत में धन प्रवास का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी यानी दादा भाई नौरोजी ने। आगे देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, फोर्ट विलियम किस शहर में स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का जो उत्तर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कोलकाता में। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उन्नीस, और क्वेश्चन नंबर उन्नीस के आपका ध्यान से देखिएगा, गेटवे ऑफ इंडिया किस शैली का उदाहरण है?
तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी इंडो सराय सैनिक। अब आते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, ठीक है। ये कौन सा चैप्टर है? महात्मा गांधी वाला चैप्टर है। इसके बाद बचा हुआ है लगभग दो चैप्टर, वो दोनों चैप्टर भी इसी वीडियो में कवर होगा। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन क्या आपका, महात्मा गांधी की आत्मकथा किस भाषा में थी? अंग्रेजी में, गुजराती में या हिंदी में या बंगला में? तो क्वेश्चन नंबर पहला का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी गुजराती में। आगे यहाँ पर देखिए दूसरा नंबर, अनटू this last नामक रचना किसकी है? रस्किन की या टॉल्स्टॉय की या फिर हेनरी डेविड की या फिर महात्मा गांधी की? तो इस प्रश्न का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरा नंबर, महात्मा गांधी का जन्म हुआ कब हुआ ये आपको बताना है। तो ये सभी को पता है भाई, 2 अक्टूबर 1869 को गुजरात में पोरबंदर नामक जगह पर हुआ था। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं next question number four, Mahatma Gandhi के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ का जो उत्तर होगा वो आपका option number C Gopal Krishna Gokhale थे। आगे बढ़ते हैं next question number five, Mahatma Gandhi दक्षिण अफ्रीका से भारत कब वापस आए थे? तो इसका भी उत्तर 1915 ईस्वी होगा। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं next question number six, Champaran Satyagraha का संबंध किस राज्य से है? तो चंपारण कहाँ पर है? बिहार में है, तो उसका संबंध बिहार से ही होगा। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं next question number seven, Chaura Chauri कांड कब हुआ? तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा 5 फरवरी 1922 ईस्वी में। 4 फरवरी वाला आंसर नहीं मारना है, ठीक है। एट नंबर क्वेश्चन क्या आपका, ध्यान से देखिए यहाँ पर एट नंबर क्वेश्चन है, 1920 में किस महान नेता की मृत्यु हुई? तो इसका जो उत्तर है वो आपका बाल गंगाधर तिलक। आगे यहाँ पर देखिए नाइन नंबर क्वेश्चन, करो या मरो का नारा किसने दिया? तो इसका उत्तर होगा गांधी जी ने। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं next question number ten, Delhi चलो का नारा दिया था किसने? सुभाष चंद्र बोस ने या गांधी जी ने या लाल लाला लाजपत राय ने या फिर गोखले ने? तो इसका उत्तर होगा option number A Subhash Chandra Bose ने। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह, और क्वेश्चन नंबर ग्यारह के आपका सर की उपाधि किसने वापस की थी? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो उत्तर है यहाँ पर देख लेते हैं ऑप्शन, महात्मा गांधी ने या बाल गंगाधर तिलक ने या फिर रविंद्रनाथ टैगोर ने या फिर जवाहरलाल नेहरू ने। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का उत्तर होगा option number C Rabindranath Tagore ने। बारह नंबर क्वेश्चन देखिए, नमक कानून किसने तोड़ा? मोतीलाल नेहरू ने, महात्मा गांधी ने या मदन मोहन मालवीय ने या चंद्रशेखर आजाद ने? Simple answer Mahatma Gandhi. आगे देखिए 1917 में चंपारण जो है वो गांधी जी किसके अनुरोध पर गए थे? तो यहाँ पर देखिए राजेंद्र प्रसाद है, अरविंद घोष है, गोपाल कृष्ण गोखले है, राजकुमार शुक्ल है। तो बताइए किसके अनुरोध पर गए थे चंपारण? तो क्वेश्चन नंबर तेरह का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, यानी राजकुमार शुक्ल। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह, टॉल्स्टॉय आश्रम की स्थापना किसने की?
तो सिंपल इसका उत्तर होगा महात्मा गांधी ने की थी। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, महात्मा गांधी ने सॉरी महात्मा गांधी के बचपन का क्या नाम था? देखिए ये इसका आइडिया मुझे नहीं है, लेकिन इस किताब में जो आंसर है मैं आपको बता देता हूँ, इसका उत्तर ऑप्शन नंबर बी है, लेकिन फिर भी आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा इसका आंसर क्या होगा, क्या ये सही है या गलत है। वैसे ये क्वेश्चन एग्जाम में आने की संभावना ना के बराबर है। आगे यहाँ देखिए 16 नंबर, गांधी जी अपना राजनीतिक गुरु किसे मानते थे? बहुत ही सिंपल आंसर है, ऑप्शन पढ़ देता हूँ, मदन मोहन मालवीय, ज्योतिबा फुले या फिर मुंशी प्रेमचंद या फिर गोपाल कृष्ण गोखले। इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, 17 नंबर क्वेश्चन क्या आपका, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष आरंभ किया था? ये भी बहुत सिंपल है, तो बताइए यहाँ पर कौन सा उत्तर होगा, 1920, 1922 या 1930 या 1942? तो देखिए क्वेश्चन नंबर 17 का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए यानी 1920 में किया था। आगे यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 क्या आपका, बंगाल के विभाजन की घोषणा किस वर्ष हुई थी? तो इसका उत्तर होगा 1905 ईस्वी में। आगे देखिए जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? 1919 में। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 20 क्या आपका, भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष आरंभ हुआ? तो ये आपको बताना है, तो इसका जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी 1942 ईस्वी को हुआ था। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 21, काला कानून किसे कहा गया है? रॉलेट एक्ट को काला कानून के नाम से जाना जाता है। आगे यहाँ पर देखिए 22 नंबर, पूना समझौता या फिर पूना पैक्ट किस वर्ष हुआ? तो ये हुआ था 1932 ईस्वी में। वीडियो के आखिर में मैं आपको बताऊंगा एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आप उस बात को नहीं समझते हो, नहीं जानते हो तो बहुत बड़ा, लगभग 5 नंबर आप लोग खो बैठोगे। ठीक है, 5 नंबर, तो वीडियो को कंप्लीट देखना है। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 23, 1942 में कौन सा आंदोलन हुआ? खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन या सविनय अवज्ञा आंदोलन या फिर भारत छोड़ो आंदोलन। क्वेश्चन नंबर 23 का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी यानी भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था। आगे यहाँ पर देखिए 24 नंबर, किसका प्रकाशन अबुल कलाम आज़ाद ने किया? New India, Al Hilal, Young India या कोम रोड सॉरी कामरेड? बताना इसका उत्तर क्या होगा? तो इसका उत्तर होगा अल हिलाल यानी ऑप्शन नंबर बी। आगे यहाँ पर देखिए 25 नंबर, बिहार में चंपारण सत्याग्रह कब शुरू हुआ? तो बहुत सिंपल है, कितना बार मैंने आपको रिपीट किया, 1917 ईस्वी में। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 26, क्वेश्चन नंबर 26 क्या आपका, रॉलेट कानून या एक्ट किस वर्ष पारित हुआ था? तो बहुत ही सिंपल है इसका उत्तर यार। तो क्वेश्चन नंबर 26 का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी 1919 में। आगे यहाँ पर देखिए 27 नंबर, और 27 नंबर क्वेश्चन क्या आपका, ध्यान से देखिए, महात्मा गांधी ने पहला किसान आंदोलन कहाँ शुरू किया था? बारदोली में, चंपारण में या दांडी में या वर्धा में? किसान आंदोलन याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो 27 नंबर का उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी चंपारण में। आगे देखिए 28 नंबर, 1920 में कौन सा आंदोलन हुआ? तो 1920 में असहयोग आंदोलन हुआ। आगे यहाँ पर देखिए 29 नंबर, डांडी किस राज्य में स्थित है? तो जो डांडी है वो आपका गुजरात में स्थित है। ठीक है, आगे यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 30, सविनय अवज्ञा आंदोलन का आरंभ किसने किया? तो इसका क्या उत्तर होगा? गांधी जी। ठीक है, आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 31, और क्वेश्चन नंबर 31 क्या आपका, निम्नलिखित में से कौन एक आंदोलन दांडी मार्च से शुरू हुआ था?
तो क्वेश्चन नंबर इकतीस का जो उत्तर होगा, यहाँ पर ऑप्शन देखिए, स्वदेशी आंदोलन या सविनय अवज्ञा आंदोलन या फिर असहयोग आंदोलन या भारत छोड़ो आंदोलन। इसका उत्तर होगा सविनय अवज्ञा आंदोलन। जैसे ही महात्मा गांधी ने अपने आश्रम से निकलकर एक काफिला रचा कि चलो चलते हैं नमक कानून को तोड़ने के लिए, जैसे ही वहां पर दांडी में पहुंचे, समुद्र में एक हाथ में मुट्ठी जैसे ही नमक उठाए तो पीछे देखा कि बीस हजार लोगों का काफिला है, तो क्यों ना इस बीस हजार लोगों का कुछ यूज़ किया जाए, इस्तेमाल किया जाए। तो उसके बाद उन्होंने तुरंत सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कर दी। इसीलिए यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर होता है कि दांडी मार्च आंदोलन में ही सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कर दी गई थी। आगे यहाँ पर देखते हैं बत्तीस नंबर, साइमन कमीशन भारत कब आया? तो क्वेश्चन नंबर बत्तीस का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी यानी 1928 में। अब यहाँ पर देखते हैं आगे क्वेश्चन नंबर तैंतीस, 1919 के अधिनियम को कहा जाता है। पर देखिए 1919 के अधिनियम बोला गया है, ठीक है, तो बहुत सारे लोग रॉलेट एक्ट मार के और घर चल जाएंगे और खूब मुस्कुराएंगे। तो यहाँ पर देखिए ये आप लोग गलत करके आओगे, इसका जो उत्तर होगा मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार एक्ट, ठीक है, याद रखिएगा। अगर 1919 अधिनियम रहे तो ये होगा, 1919 का रोलेट एक्ट रहे तो ये होगा, ठीक है, या काला कानून। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौंतीस, स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो स्वराज पार्टी के संस्थापक मोतीलाल नेहरू भी थे और सी आर दास, ठीक है, यानी यहाँ पर इसका उत्तर होगा बी और सी दोनों, ठीक है। चलिए आगे यहाँ पर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस, असहयोग आंदोलन की शुरुआत किसने की? सिंपल आंसर है महात्मा गांधी ने। मैंने आपको वीडियो में बताया था कि एक इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ। इंपॉर्टेंट बात क्या आपका, जैसे आप एनसीईआरटी बुक खोलोगे महात्मा गांधी वाला जो भी चैप्टर है उस चैप्टर में पहला या दूसरा पन्ना में आपको, या पन्ना पलट कर देख लेना, ठीक है, वहाँ पर एक इधर डेट दिया हुआ है, ठीक है, या फिर इधर डेट दिया होगा, और एक तरफ जितने भी आंदोलन हुए हैं इंपॉर्टेंट आंदोलन, वो सारे इस तालिका को आप लोगों को पी जाना, एकदम याद कर लेना है, ठीक है। उसमें मंथ भी दिया हुआ है तो महीना भी आप लोग देख लेना है, उससे भाई हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। अब हम लोग आगे नेक्स्ट चैप्टर की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट चैप्टर क्या आपका भारत का विभाजन एवं आलिखित स्रोत। अब इससे रिलेटेड क्या क्वेश्चन है यहाँ पर देख लेते हैं, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन क्या आपका, मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में कौन सा कथन सही है? तो कथन पढ़ लेते पहले। होम रूल लीग आंदोलन का समर्थन किया, असहयोग आंदोलन का विरोध किया, वेवेल योजना अस्वीकार की, तीनों कथन सही है। तो इसका जो उत्तर है वो आपका पहला कथन सही है, यानी ऑप्शन नंबर ए। आगे देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दूसरा, मुस्लिम लीग ने मुसलमान, मुसलमानों हेतु पृथक राष्ट्र पाकिस्तान की मांग उठाई। मतलब पृथक मतलब अलग राष्ट्र, एक अलग होना चाहिए मुसलमानों के लिए देश या राष्ट्र, उसके लिए मांग उठाई तो कब उठाई? तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी 1940 ईस्वी में।
आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीसरा, सुभाष चंद्र बोस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने? तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन 1938 ईस्वी के हरिपुरा अधिवेशन में, उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी के त्रिपुरा अधिवेशन में, या फिर 1938 एवं उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी दोनों में। तो क्वेश्चन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, यानी तीसरा का उत्तर सी। आगे बढ़ते हैं next question number four, forward bloc उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी की स्थापना किसने की? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना उन्नीस सौ उनचालीस में हुई थी, तो किसने की थी? जिन्ना ने, राजगोपालचारी ने, या सुभाष चंद्र बोस ने, या ए एम राय ने? तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का जो उत्तर है वो आपका सुभाष चंद्र बोस ने, यानी ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, सुभाष चंद्र बोस ने कहाँ पर आज़ाद हिंद फौज का गठन किया? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का उत्तर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का उत्तर ऑप्शन नंबर डी, सिंगापुर में। आगे देखिए यहाँ पर question number six, cabinet mission 1946 ईस्वी में भारत आया। कैबिनेट मिशन आपको पता है क्यों आया था, तो जो भारत आया तो कौन इसके सदस्य नहीं थे? तो तीन सदस्य थे, याद रखिएगा। अब तीन इनमें से कौन थे? तो पहला था क्रिप्स, दूसरा था लॉरेंस, तीसरा था अलेक्जेंडर। लेकिन ये जो एवरी चचा है इन नहीं होंगे, यानी यहाँ पर इसका उत्तर क्या होगा? क्वेश्चन में नहीं पूछा गया है ना, तो इसका उत्तर यही होगा एवरी। आगे यहाँ पर बढ़िए क्वेश्चन नंबर सेवन, मुस्लिम लीग द्वारा सीधी कार्रवाई दिवस मनाया गया। सीधी कार्रवाई दिवस अब ये कब मनाया गया? तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी, 16 अगस्त 1946 ईस्वी को। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, मुस्लिम लीग द्वारा मुक्ति दिवस, अरे भाई कितना दिवस मनाते हैं, तो मुक्ति दिवस कब मनाया गया ये आपको बताना है। सोचिए अगर कम दिवस मनाते तो कम हम लोग को याद करना होता, खैर कोई बात नहीं। क्वेश्चन नंबर एट का जो उत्तर है वो हम लोग देखते हैं, ऑप्शन नंबर डी होगा, 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस। आगे यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ, क्लीमेंट एटली ने यह घोषणा कब की? क्या घोषणा की? ब्रिटिश शासन जून 1948 ईस्वी तक भारत छोड़ देगा। यानी भारत में जो अंग्रेज कुंडली मारकर बैठा हुआ था वो 1948 तक भारत छोड़ देगा। क्लीमेंट एटली ने यह घोषणा कब की थी, यह आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का उत्तर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी, 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को यह घोषणा की थी। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर टेन क्या आपका, भारत छोड़ो आंदोलन के समय गांधी जी के बारे में यह घोषणा किसने की? जब दुनिया में हम हर कहीं जीत रहे हैं, ऐसे वक्त में एक कमबख्त बुढ़े के सामने कैसे झुक सकते हैं जो हमेशा हमारा दुश्मन रहा है। तो भाई बुढ़े के सामने तो झुकना पड़ा है ना। तो कौन ये कथन कहा था बेवकूफ़ इंसान, जरा देख लेते हैं। विंस्टन चर्चिल ने, या रेमजे मैकडोनाल्ड ने, या फिर क्लीमेंट एटली ने, या फिर पामर्स्टन ने। तो देखिए क्वेश्चन नंबर दस का जो उत्तर है वो बेवकूफ़ इंसान आपका ऑप्शन नंबर ए में है, यानी विंस्टन चर्चिल ने। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, दिसंबर 1943 ईस्वी में लीग ने कांग्रेस के भारत छोड़ो आंदोलन के नारे के मुकाबले में नया नारा सबाटो और भागोश अपने किस अधिवेशन में दिया? देखिए ये लीग वाले अजीब अजीब नारा देते हैं, समझ से बाहर है। खैर कोई बात नहीं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का उत्तर क्या होगा? किस अधिवेशन में? कराची अधिवेशन में, लाहौर अधिवेशन में, सूरत अधिवेशन में या इस्लामाबाद अधिवेशन में? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर एक, कराची अधिवेशन में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। बारह नंबर, पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को सिंगापुर के पतन पर चालीस हजार भारतीय युद्ध बंदियों को लेकर आज़ाद हिंद फौज की स्थापना किसने की? तो क्वेश्चन नंबर बारह का जो उत्तर होगा वो आपका option number A Mohan Singh ने। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह क्या आपका, सुभाष चंद्र बोस ने हिंदुस्तान की अस्थायी सरकार की स्थापना की घोषणा सिंगापुर के कैले हाल में कब की? तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी दो अक्टूबर, यहाँ पर दो अक्टूबर नहीं होगा इक्कीस होगा, ठीक है, यानी 21 अक्टूबर 1943 ईस्वी को, ठीक है, याद रखिएगा ये मिसप्रिंट है। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह, भारत का विभाजन ब्रिटिश शासन की किस योजना का परिणाम है? तो ये है भाई माउंटबेटन योजना का। आगे यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट पंद्रह नंबर, भारत को विभाजन करने की माउंटबेटन योजना कब प्रस्तुत की गई? भारत को बांटने का। तो देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर है तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। आगे यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम कब बना? तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी बीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को, ठीक है, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय ब्रिटेन में किस पार्टी की सरकार थी? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो उत्तर होगा यहाँ पर देखिए जब देश आज़ाद हुआ था ना उस समय ब्रिटेन में कौन सा पार्टी का सरकार था? तो लेबर पार्टी का, ठीक है। चलिए आगे यहाँ पर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह, सीधी कार्रवाई की धमकी किसने दी? ओ my God, यहाँ पर इसका उत्तर होगा मुस्लिम लीग, ठीक है। चलिए आगे यहाँ पर देखिए उन्नीस नंबर, सांप्रदायिक समस्या सुलझाने हेतु कौन सा फॉर्मूला प्रस्तुत किया गया है? नेहरू फार्मूला, लीग फार्मूला या राजगोपालचारी फार्मूला या टैगोर फार्मूला? तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बीस के आपका, कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुई थी। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस, कैबिनेट मिशन योजना के अध्यक्ष कौन थे? पैथिक लॉरेंस, ल्यू फिशर या फिर लॉर्ड वेविल या फिर स्टैफोर्ड क्रिप्स। यहाँ पर आपको बताना है क्या उत्तर होगा। तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी यानी स्टेफोर्ड क्रिप्स। आगे यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस, क्वेश्चन नंबर बाईस की आपका ब्रिटिश सरकार की नीतियों से दुख होकर उपवास की घोषणा किसने की? तो भाई उपवास करने का पावर सिर्फ महात्मा गांधी के अंदर ही था, ठीक है, याद रखिएगा अनशन में या फिर उपवास करने का। इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तेईस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना का श्रेय किसे है? गांधी जी को, तिलक को या गोखले को या फिर ए ओ ह्यूम? तो इसका उत्तर यही होगा। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर चौबीस, मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई? तो देखिए क्वेश्चन नंबर चौबीस का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी यानी उन्नीस सौ छह ईस्वी में। पच्चीस नंबर क्या आपका पाकिस्तान शब्द किसने दिया? तो देखिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस का जो उत्तर होगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी यानी चौधरी रहमत अली ने, ठीक है, किसने दिया था? चौधरी रहमत अली ने। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे?
यहाँ पर बच्चे बहुत सारे फंसते हैं, तो यहाँ पर आपको फंसना नहीं है, मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। ओवर कॉन्फिडेंस मत हो जाइएगा। स्वतंत्र भारत के, यानी जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय प्रथम यानी पहला गवर्नर जनरल कौन था? इसका उत्तर होगा सीधा आंसर लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है। यानी 26 का उत्तर क्या होगा? Lord Mountbatten, option number B. अब यहां पर देखिए क्वेश्चन नंबर 27 उसी प्रकार है, स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल, यहां पर भारतीय पूछा जा रहा है, जबकि यहां पर भारतीय का जिक्र नहीं था, तो भारतीय अगर पूछा जाए तो उसका उत्तर क्या होगा? सी राजगोपालचारी, ठीक है। याद रखिएगा दोनों तरह के क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं, तो दोनों में आंसर आपको ध्यान से देना है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो देखिए यहाँ पर स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल, अगर यहाँ भी पूछता भारतीय तो भारतीय में अंतिम यही हो जाता सी राजगोपालचारी, लेकिन यहाँ पर इसका उत्तर क्या होगा? लॉर्ड माउंटबेटन। आगे यहाँ पर देखिए उनतीस नंबर, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? इसका उत्तर होगा ए ओ ह्यूम। आगे यहाँ पर देखिए तीस नंबर, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो क्वेश्चन नंबर तीस का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए यानी एनी बेसेंट, ठीक है। यहाँ पर क्या पूछा गया है? सिर्फ प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी, याद रखिएगा भारतीय नहीं पूछा गया है। आगे यहाँ पर देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन है दादा भाई नौरोजी या फिर व्योमेश चंद्र बनर्जी या फिर फिरोज शाह मेहता या गोपाल कृष्ण गोखले। तो क्वेश्चन नंबर इकतीस का जो उत्तर है वो आपका option number B Vyomesh Chandra Banerjee ने किया था। आगे देखिए बत्तीस नंबर, जय हिंद का नारा किसने दिया? इसका उत्तर होगा सुभाष चंद्र बोस ने। आगे यहाँ पर देखिए तैंतीस नंबर, द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष आरंभ हुआ? तो इसका उत्तर होगा उन्नीस सौ उनचालीस में। अब यहाँ पर ओनली वन चैप्टर बच चुका है, ठीक है, उसको भी इसी वीडियो में कवर कर देंगे ताकि आपका समय बचेगा और आप आगे की तैयारी अच्छे से कर पाओगे। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में सब्जेक्टिव वाले क्वेश्चन आंसर मिलेंगे। लास्ट चैप्टर का नाम आप सभी को पता होगा, भारतीय संविधान का निर्माण। इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन क्या आपका, संविधान सभा द्वारा प्रारूप समिति का गठन किया गया था, कब किया गया था यह आपको बताना है। 19 अगस्त 1947 को, 29 सितंबर 1947 को, 29 अक्टूबर 1947 को या 29 नवंबर 1947 को। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर पहला यानी 29 अगस्त 1947 को। संविधान के निर्माण में कितना समय लगा? तो सभी को पता है, गाड़ी का नंबर क्या है, टू इलेवन एटीन, ठीक है, यानी दो वर्ष ग्यारह महीना अट्ठारह दिन। तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या आपका, 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा के कितने सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए? यहाँ पर इसका उत्तर होगा क्वेश्चन नंबर तीसरा का ऑप्शन नंबर सी दो सौ चौरासी, ठीक है। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, भारतीय संविधान कब लागू किया गया? तो भारतीय संविधान कब लागू किया गया था? तो चौबीस सॉरी छब्बीस जनवरी 1950 को, ठीक है। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पाँच, क्वेश्चन नंबर पाँच के आपका संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे?
तो प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष कौन थे? राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू या भीमराव अंबेडकर या सरदार पटेल? इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी भीमराव अंबेडकर। छठा नंबर, संविधान सभा की संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे? बताइए इसका उत्तर क्या होगा? राजेंद्र प्रसाद या जवाहरलाल नेहरू या भीमराव अंबेडकर या सरदार पटेल? तो इसका भी उत्तर भीमराव अंबेडकर ही होगा। नहीं सॉरी, इसका राजेंद्र प्रसाद होगा। छठा का जो उत्तर है वो आपका option number A Rajendra Prasad. आगे यहाँ पर देखिए question number seven, Lord Mountbatten ने भारत के वायसराय के रूप में कब पद ग्रहण किया? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो उत्तर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए 24 मार्च 1947 को। आगे यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, निम्न में से कौन महिला भारतीय संविधान सभा की सदस्य थी? तो सरोजनी नायडू भी थी, हंसा मेहता भी थी, दुर्गाबाई देशमुख भी थी, यानी इनमें से सभी। आगे देखिए नाइन नंबर, भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका जो उत्तर है वो आपका राजेंद्र प्रसाद, क्वेश्चन नंबर नाइन यानी ऑप्शन बी। आगे यहाँ पर देखिए टेन नंबर, कैबिनेट मिशन के सदस्य थे कौन थे? पैथिक लॉरेंस या ए बी अलेक्जेंडर या सर स्टेफोर्ड क्रिप्स? तो भाई ये अलेक्जेंडर, क्रिप्स और लॉरेंस ये तीनों थे। इसका उत्तर ऑप्शन नंबर डी होगा। आगे यहाँ पर देखिए ग्यारह नंबर, अट्ठारह सौ पंचानवे ईस्वी का स्वराज विधेयक किसके निर्देश में तैयार किया गया? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी बाल गंगाधर तिलक। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर बारह, लॉर्ड माउंटबेटन के वायसराय के रूप में पद ग्रहण कब किया? तो क्वेश्चन नंबर बारह का यहाँ पर देख लिया ऑप्शन 24 मार्च 1947 को, 24 जून 1947 को या 24 मार्च 1946 को या 24 जून 1946 को। जो लॉर्ड माउंटबेटन था वो अपना पद ग्रहण कब किया था वायसराय के रूप में, ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर बारह का जो उत्तर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए चौबीस मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस। आगे यहाँ पर देखते हैं तेरह नंबर, संविधान सभा की बैठक में कितने सदस्य उपस्थित थे? तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन के हिसाब से ये बी होगा। आगे यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौदह, पाकिस्तान का पहला प्रधानमंत्री कौन था? मोहम्मद अली जिन्ना। ये तो 99% लोग मार के घर चले जाएंगे और मुस्कुराते रहेंगे। और यहाँ पर दूसरा ऑप्शन लियाकत अली या इकबाल अहमद या मौलाना आज़ाद। तो देखिए इसका जो उत्तर होगा क्वेश्चन नंबर चौदह का वो आपका ऑप्शन नंबर बी यानी लियाकत अली। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट पंद्रह नंबर, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? अब यहाँ पर देखिए स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन होगा। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह, भारतीय संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन के अंतर्गत किस वर्ष हुआ? तो क्वेश्चन नंबर सोलह का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी। आगे यहाँ पर देखिए आगे सत्रह नंबर क्वेश्चन, भारत को कब गणतंत्र घोषित किया गया? तो गणतंत्र कहने का मतलब है संविधान लागू कब किया गया था, दोनों बात एक ही है। तो इसका जो उत्तर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए छब्बीस जनवरी 1950 ईस्वी को। अठारह नंबर क्वेश्चन क्या आपका, भारत किस वर्ष गणतंत्र बना? अब वही क्वेश्चन दोबारा पूछा जा रहा है। देखिए 1950 यहाँ पर 26 जनवरी नहीं दिया गया। आगे यहाँ पर देखिए 19 नंबर, स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? गृह मंत्री, इसका उत्तर क्या होगा? वल्लभ भाई पटेल, राजगोपालचारी या फिर राजेंद्र प्रसाद या मौलाना आज़ाद। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का उत्तर होगा option number A Sardar Vallabh Bhai Patel. बीस नंबर क्वेश्चन क्या होगा? जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कब बने? तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बीस का जो उत्तर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ सैंतालीस में। आगे यहाँ पर देखिए इक्कीस नंबर, भारतीय संविधान के अनुसार संप्रभुता निहित है।
तो इसका उत्तर होगा संविधान में, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर डी। आगे यहाँ पर देखिए 22 नंबर, भारत के संविधान का पिता किसे कहा जाता है? तो भारत के संविधान का जो पिता है वो है आपका डॉक्टर बी आर अंबेडकर। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 23, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? प्रथम राष्ट्रपति कौन थे ये आपको बताना है। तो 23 का उत्तर क्या होगा? सिंपल है, राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो इतना मेहनत से मैंने आपको टोटल 2 से 3 दिन में, लगभग 2.5 दिन में मैंने 15 चैप्टर का एमसीक्यू कंप्लीट कर दिया। अब बताइए ये कौन कर पाएंगे? इतना मेहनत मैंने किया, लेकिन बता दे रहे 90% मेरे वीडियो में अनसब्सक्राइब लोग वीडियो देखते हैं और पूरा देखते हैं, ऐसा बात नहीं है, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। कितना दुख की बात है कि आप लोग एक टीचर को भी एक सपोर्ट नहीं करते हो। सोच लीजिए आने वाले समय में क्या हालत और दुर्दशा होगी एक शिक्षक की। तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए ताकि मैं आने वाले टाइम में आपको और भी अच्छे अच्छे कंटेंट प्रोवाइड करूँ, ठीक है। और हाँ, रियल में आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सब्जेक्टिव वाला टिप्स जो आपको एग्जाम में अच्छा नंबर दिला सके वो टिप्स का वीडियो आने वाला है जल्द ही।